नमस्कार दोस्तों आप से भी कस्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आए हूँ 5-8 दिसंबर के लिए दैनिक राशिफल तो आए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा साथवी राशी लेते हैं लिबरा यानि तुला राशी तुला राशी पांच दिसंबर के दिन आप थोड़ा अकेला पन महसूस कर सकते हैं आपको लगेगा कि कई लोगों ने या उन लोगों ने जिने आपका साथ नहीं छोड़ना चाहिए था आपका साथ छोड़ दिया पर अब अलग थलग अकेले पढ़ गये हैं। लेकिन यहां आपको अपनी विल पावर पर पूरा भरोसा करना चाहिए और ध्यान देना चाहिए कि अकेले पढ़ने पर भी आप इतने सक्षम हैं कि अपने कारे को पूरा कर सकें या जिस कारे को हाथ में लिया है उसे पढ़ड़ती तक पहुचा सकें। सफलता इस दिन आपका इंतिजार कर रही है कदम उठाने भर की देर है। पर इंफ्रेंस कर रहा हो तो ध्यान दें सोच समझ कर ही कारे करें। छे तारिक को अपने से बड़ी उम्र के लोगों से साउधान रहेगा वे आपको धोगा भी दे सकते हैं। वैसे छे तारिक समाज में अपनी प्रतिष्ठा को नए सीरे से बनाने के लिए प्रयास करने है तू अच्छा दिन रहेगा। इस दिन आपके दोरा किये गए प्रयासों की वजह से समाज में आपके प्रतिष्ठा नए सीरे से बननी शुरू हो जाएगी। साथ दिसंबर के दिन बहुत खुश रहेंगे। परिवार में उत्सो जैसा वातवरण बना रहेगा। खुश हाली आपके घर में आपके इर्दगर्द मौजूद रहेगी। लोग आपके संपर्क में आकर प्रसनता का अनुभो करेंगे। अगर आपकी आयु विवाह योग्य है तो विवाह संबंदी मामलों पर आपके चरचाएं चल सकती हैं और अगर आपड़ विवाहित हैं तो वैवाहित जीवन में के एक हर्श और ऊल्लास का अनुभो इस दिन प्राप्त करेंगे। प्रेम प्रसंगों के लिए भी ये दिन उत्र उत्र बढ़िया है और व्यापारिक मामलों के लिए सर्वोत्तम दिन है आठ तारिक बिल्कुल विप्रीद दिन है बहुत बुरा दिन है इस दिन आपको पहली चीज तो धोगा दिया जा सकता है दूसरे कुछ ऐसा भी हो सकता है जिसकी वज़ा से आपका कोई बना बनाया कार्य बिगड़ जाए अगर कोई कार्य बिगड़ता है तो बहुत ज़्यादा हैरान या परेशान मत होईएगा क्योंकि ये बिगड़ाओ ज्यादा लंबा नहीं टिकेगा या आस्थाई है या आस्थाई होने के साथ साथ जल्दी ही क्योर हो जाएगा यानि कि कंप्लीट हो जाएगा ठीक हो जाएगा लेकिन अगर आपने चीजों को बहुत ज़्यादा कंट्रोल में लेने की कोशिश करी आठ तारीक को तो चीज़ें खराब हो सकते हैं। इसलिए आठ तारीक को पहले तो विवादों से दूर रहिए, दूसरे जो हो रहा है उसे होने दीजिए, तीसरे अगर कुछ बुरा हो रहा है, कुछ खराब हो रहा है, तो वो आने वाले समय में ठीक हो जाएगा, इसके लिए अपने आपको ज़्यादा तंग ना करें, आत्म अनुबह, अपने सुझाओ, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, इस वीडियो को लाइक करिए, शेर करिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, धन्यवाद, नमस्कार